हेलो फ्रेंड्स व्यल्कम टू माई यूट्यूब चैनल आज हम स्थिएंगे दोस्तों कि कैसे हम एक्सल में प्रिंट आउट निकाल सकते हैं तो अब देखने दोस्तों कि यहां पर मैंने आपके सामने कुछ data को एंटर कर रखें जिसमें कि मैंने दोस्तों serial number name subject total percentage और date को एंटर कर रखें तो हमें simply इसके का चाहिए print तो यहां से हम जाएंगे simply file में यहां से करेंगे print तो आप देखेंगे कि यहां पर हमारा उसका preview आ चुका है तो आप देखेंगे कि यहां पर हमारा columns on one page जितने भी दोस्तों आपके columns होंगे वो दोस्तों सब column आके आपके एक ही page पे fit हो जाएंगे तो simply हम कर लेंगे इसे select तो आप देखेंगे कि यहां पर हमारा grade का भी option आ चुका है ओके फैंट्स अब यहां से हम जाएंगे letter में और यहां से select कर लेंगे अपना a4 size क्योंकि दोस्तों जो भी हमारा page का size होता है वो normally a4 होता है अब यहां से हम जाएंगे normal margin और इसे करेंगे custom margin और यहां से हम दोस्तों इसे देदेंगे 0.5 और यहां से bottom से भी 0.5 और राइट से भी 0.5 और लेट से भी 0.5 और यहां से click ok तो अब देख रहें कि यहां पर हमारा data दोस्तों कुछ increase हो चुके हैं और यहां से दोस्तों हम इसे open करेंगे grid view में और यहां थोड़ी बहुत अपने margin और कम कर देंगे दोस्तों जिसे के दोस्तों हमारा data easily इस पूरे seat पे आ जाएगा ok friends और यहां से अपने data को कर देंगे close normal view में अब इसे दोस्तों करेंगे नीचे scroll down तो यह है दोस्तों हमारा first page और यहां पर दोस्तों हमारा second page तो आप देखें दोस्तों कि हमारा second page पर यह heading नहीं आ रही है जैसे कि serial number subject हो और उनके name आए यहां पर लिखके और यहां पर percentage आए और यहां पर उनके grade आए तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा तो यहां से हम जाएंगे फिर से back और यहां से जाएंगे अपने page layout में और यहां पर दोस्तों आपको एक option दिखेगा print tiles का तो इसे करेंगे select और यहां पर दोस्तों मिलेगा आपको row to repeat at top इसे करेंगे यहां से select और यहां दोस्तों आपने दोनों row को करनेंगे select ओके friends और यहां से करतेंगे simply click ok और यहां से जाएंगे फिर से अपने file में फिर से print तो यहां से हम जाएंगे अपने second page पे तो आप देखें दोस्तों कि यहां पे भी हमारा वही जो row था वो दोस्तों repeat हो गया है जैसे की serial number, name, subject, total, percentage or grade ओके friends अब बारी दोस्तों कि जैसे यहां पे आपको लिख्या रहा है कि two of two और यहां पे लिख्या रहा है दोस्तों one of two यही चीज़ दोस्तों हमें अपने page भी चाहिए तो उसके लिए हम क्या करेंगे तो यहां से हम जाएंगे page setup पे और यहां पर दोस्तों आपको option देखेगा header and footer तो हमें दोस्तों किसमें चाहिए footer में तो simply हम करेंगे footer को open और यहां पर दोस्तों आपको option दी जाएगा बहुत सारी pages का तो हम console select करेंगे page one of okay friends जितने भी हमारे page हो वो यहां पर लिखके आ जाएगा और यहां पर करदेंगे simply click okay तो आप देख रहे हैं दोस्तों कि यहां पर हमारे page के bottom पे आच चुका है page one of two मतलब यह पहला page है कितने page में से second page में से और फिर से करेंगे अपने second page पे click तो आप देख रहे हैं कि यहां पर लिख किया रहा है page two of two okay friends और यहां से चलेंगे आपने पहले page पे okay friends और दोस्तों आप simply यहां पर कर देगे print पे click तो यहां पर दोस्तों आपकी copies है आपको कितने copies चाहिए आपको दो चाहिए तो यहां पर simply two हो जाएगा तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था अगरे दोस्तों आपको वीडियो बसंद आई हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें चैनल को बस्क्राइब करें and have a nice day